हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है S.K TECHENICIAL CLASSES में। तो चलिए दोस्तों, आज बात करने वाले हैं computer, और आज जो है computer के सभी प्रकार के प्रश्न को देखने का प्रयास करेंगे, तो आप लोग वीडियो में इन तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए आज का सबसे पहला चैप्टर जो है computer का introduction of computer, यानी कि introduction of computer के सभी एमसीक्यू को देखते हुए आगे बढ़ेंगे। तो चलिए आज का सबसे पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा रहा है कि निम्नलिखित में से क्या computer की अलग-अलग प्रकार के कार्य को समान सटीकता तथा कार्यक्षमता के साथ करने की क्षमता से संबंधित है। क्या कह रहा है, यानी कि जो computer है, है ना, क्या जो यानी कि computer है, ठीक है, और ये computer का यानी कि जो अलग-अलग प्रकार के कार्य को, ठीक है, यानी कि अलग-अलग प्रकार के कार्य को सटीकता तथा कार्यक्षमता के साथ करने की क्षमता को क्या कहते हैं। तो इसको क्षम-, इस, इसका जो क्षमता होता है उसे दोस्तों यानी कि वर्सालिटी कहते हैं। क्या कहते हैं, वर्सालिटी कहा जाता है, है ना, वर्सालिटी कहा जाता है। ऑप्शन किसमें दिया है, वर्साटिलिटी ऑप्शन किसमें दिया हुआ है दोस्तों, तो ऑप्शन जो दिया हुआ है ऑप्शन ए में जो कह रहा है, ऑप्शन ए में कह रहा है यानी कि रिएबिलिटी, ठीक है, तो रिएबिलिटी नहीं होता है ना, डिजिलेंस होता है ना एक्यूरेसी होता है, ठीक है, इसको वर्सालिटी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, वर्साटिलिटी कहते हैं। ऑप्शन सी में दिया हुआ है, करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही होने वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है computer प्रणाली में के संबंध में जी आई जी ओ का पूर्ण रूप क्या है। देखिए दोस्तों, यानी कि computer से जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो कुछ फुल फॉर्म भी पूछता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर पूछ रहा है जी आई जी ओ का पूर्ण रूप, ठीक है। तो जी का मतलब गार्बेज होता है, क्या होता है, गार्बेज होता है, ठीक है। जी का मतलब गार्बेज होता है, आई का मतलब इन होता है, ठीक है। फिर जी का मतलब भी गार्बेज होता है, ये ध्यान रखिएगा। और ओ का मतलब जो होता है आउट होता है, गार्बेज इन गार्बेज आउट होता है। क्या होता है भाई, गार्बेज इन गार्बेज आउट होता है, यानी कि जी आई जी ओ का जो पूर्ण रूप होता है गार्बेज इन गार्बेज आउट होता है। ऑप्शन पढ़ेंगे, ऑप्शन ए में जो कह रहा है ग्रॉस इन ग्रॉस आउट कह रहा है, जो कि ये सरासर गलत है, ठीक है। बी में कह रहा है गार्बेज, तो गार्बेज तो होता है लेकिन इंस्टॉलेशन नहीं होता है, ये भी गलत हो गया। सी में कह रहा है गार्बेज इन गार्बेज आउट, तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है इसका सी सही हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा भाई, सी सही हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि सी में जो दिया हुआ है गार्बेज इन गार्बेज आउट दिया हुआ है। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि computer की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है जो इसे बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के कोई कार्य करने में सक्षम बनाती है, यानी कि कोई भी कार्य जो होता है उसे सक्षम बनाता है। किस कारण से भाई, कोई भी कार्य को यानी कि सक्षम बनाना, कोई भी कार्य को सक्षम बनाना, ठीक है। और कोई भी कार्य को जो दोस्तों यानी कि सक्षम बनाता है किसके कारण बनाता है, तो स्वचालन के कारण। computer में कौन सा गुण होता है, स्वचालन का गुण होता है, ठीक है, स्वचालन का गुण होता है, इसके कारण जो है, ए, ए, सक्षम बनाता है, ठीक है। यानी कि मानवीय हस्तक्षेप, हस्तक्षेप के कोई कारण, ठीक है, कोई कार्य करने में सक्षम बनाती है। ऑप्शन ए में जो दिया है अस्थिरता दिया हुआ है, जो कि गलत दिया हुआ है। कर्मठता के कारण भी ऐसा नहीं होता है, ना शुद्धता के कारण भी ऐसा होता है, ये जो होता है स्वचालन के कारण होता है, जो कि ऑप्शन सी में दिया है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो सी सही हो जाएगा। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया है, computer की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है जो इसे एक ही समय में अलग अलग काम करने में समर्थ बनाती है? यानी कि computer का कौन सा गुण है भाई, है ना, computer जो है, ठीक है, computer का कौन सा गुण है जो अलग अलग समय में, ठीक है, अलग अलग क्या कर रहा है, यानी कि एक ही समय में, ठीक है, एक ही समय में अलग अलग काम करना, एक ही समय में अलग अलग कार्य करना जो दर्शाता है computer का कौन सा गुण दर्शाता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये जो दर्शाता है अस्थिरता, ठीक है, अस्थिरता एक ऐसा गुण है computer का जो एक ही समय में अलग अलग कार्य को करने में समर्थ बनाती है, यानी कि कार्य करता है, अस्थिरता। ऑप्शन ए में दिया है कर्मठता, तो कर्मठता के कारण ऐसा नहीं होता है, ना शुद्धता के कारण ऐसा होता है, ना गति के कारण ऐसा होता है। अब रही बात computer की गति की, अगर बात किया जाए वर्तमान में चल रहा है, इसको हर्ज में मापते हैं। किसमें हर्ज में मापते हैं? इसका जो स्पीड है चार दशमलव पाँच गुने दस के पावर नौ गणनाएं प्रति सेकेंड होता है। क्या? चार दशमलव पाँच गुने दस के पावर नौ गणनाएं प्रति सेकेंड होता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, प्रति सेकेंड होता है, गणनाएं प्रति सेकेंड। चलिए ऑप्शन सी में जो दिया है अस्थिरता दिया हुआ है, जो कि करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया है, यदि हम किसी computer सिस्टम में बार बार एक जैसा इनपुट डालते हैं तो हमें इस समान परिणाम मिलता है, computer की यह विशेषता क्या कहलाता है? यानी कि computer में जो हम बार बार इनपुट डालते हैं, क्या डालते हैं भाई, यानी कि computer में, ठीक है, देखिए ध्यान से समझिएगा, computer क्या है, ये computer है, डालते क्या है भाई, इसमें इनपुट डालते हैं, ठीक है। और जब बार बार हम इनपुट डालते हैं तो एक जैसा जो है परिणाम, यानी कि एक जैसा परिणाम मिलता है। तो computer की इस विशेषता को क्या कहते हैं भाई, ठीक है, तो इस विशे इस computer की इस विशेषता को क्या कहेंगे, तो computer की इस विशेषता को विश्वसनीयता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विश्वसनीयता कहा जाता है, ठीक है, विश्वसनीयता कहा जाता है। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है? ऑप्शन ए में जो कहा रहा अस्थिरता, तो अस्थिरता का मेन कार्य क्या है, यानी कि अलग अलग एक ही समय में, ठीक है, यानी कि एक ही समय में, एक ही समय में क्या करता है भाई, अलग अलग कार्य को दर्शाता है, यानी कि अलग अलग जो कार्य होता है वो करने की अनुमति देता है, ठीक है, वो गुण जो है अस्थिरता का है। रही बात विश्वसनीयता का, तो विश्वसनीयता का ये गुण है कि जैसे ए, एक बार में यानी कि बार बार एक जैसा इनपुट डालते हैं तो हमें समान परिणाम मिलता है, और ये का ये गुण जो है दोस्तों विश्वसनीयता का है, जो कि ऑप्शन बी में दिया हुआ है। किसमें दिया है? बी में दिया है, तो करेक्ट आंसर इसका बी सही हो जाएगा। सी में करा यानी कि मापनीयता, तो मापनीयता से ऐसा कुछ संबंध है नहीं, ना परिणाम परिसमलिता से संबंध है, ठीक है। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है, आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, है ना, क्योंकि क्वेश्चन आता है तो ध्यान से पढ़िए, उसके बाद उत्तर दीजिएगा। देखिए क्वेश्चंस में कह रहा है डीजी लेंस नामक computer की विशेषता का संबंध निम्न में से किससे है, यानी कि डीजी लेंस नामक जो computer है उसका विशेषता भाई किससे है, उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है, ऑप्शन ए में जो दिया है, एक computer समान सटीकता व कुशलता के साथ भिन्न भिन्न प्रकार के कार्य करता है।
ठीक है। बी में कह रहा है एक computer समान सगमता व सटीकता के साथ कई मिलियन कार्य का गणना कर सकता है, ठीक है भाई, ये तो computer डिजिलेंस के संबंध में तो ये सही है, ठीक है। चलिए सी भी पढ़ लेते हैं, computer अधिक तेज गति से काम करता है। डी में कह रहा है computer एक सौ परसेंट सटीकता के साथ गणनाएं करते हैं। तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका बी सही होने वाला है, क्योंकि computer जो है समान संगतता, ठीक है, संगतता व सटीकता के साथ कई मिलियन कार्य का गणना कर सकता है, वो भी किस किसमें गुण है भाई, तो ये गुण जो है computer में है, ठीक है, ये गुण जो किसमें है तो computer में है। तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि आईईसीटी का पूरा नाम क्या है, किसका, देखिए आईईसीटी। और आप लोगों को मैं बता दूं कि जितना भी यानी कि फुल फॉर्म है computer का आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि इससे क्वेश्चन बनता है भाई, हर शिफ्ट में एक ना दो क्वेश्चन आप लोगों को जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए अगर दो हज़ार तेईस में अगर आप लोगों को टी टू पास करना है तो जितना यानी कि शॉर्टकट होता है, ठीक है ना, उसको भी ध्यान रखना है, साथ ही साथ जितना फुल फॉर्म वाले फैक्ट है, टॉपिक है, उसको भी ध्यान रखना है, ताकि आप लोगों को अच्छा से एग्जाम में क्वेश्चंस बने। तो चलिए आज का ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है information electronic and common technology, तो कॉमन टेक्नोलॉजी नहीं होता है, information electronics and communication technology होता है इसका फुल फॉर्म, यानी कि इसका जो फुल फॉर्म होता है इंफॉर्मेशन, ठीक है, इंफॉर्मेशन, ठीक है, information electronics, electronics, information electronics and communication technology, and communication, communication technology होता है, ये ध्यान रखिएगा। ऑप्शन ए में जो कह रहा है information electronic and common technology कह रहा है, तो एंड के बाद वाला ये पर्सन जो दिया है गलत दिया हुआ है। बी में कहा है इंफॉर्मेशन एडुकेशन, तो एडुकेशन ही होता है, ठीक है, information electronics and communication trans transformation नहीं होता है दोस्तों, टेक्नोलॉजी होता है, जो कि ऑप्शन डी में दिया हुआ है, ठीक है ना। करेक्ट आंसर जो होने वाला है इसका डी सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन में। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कहा रहा है कि खाते, स्टॉक, कीमतें, वस्तु आदि संबंधी जानकारी रखने के उद्देश्य से computer का इस्तेमाल करना निम्न में से किस श्रेणी में आता है, ठीक है, किसमें कहा है, यानी कि खाते, स्टॉक, कीमतें, वस्तु। और देखिए ये सब दोस्तों ये जो आता है, ठीक है, ये सब आता है बिजनेस एप्लीकेशन में। किसमें आता है, बिजनेस एप्लीकेशन में आता है, ठीक है, एप्लीकेंस में आता है, सॉरी एप्लीकेंस में आता है, ठीक है, बिजनेस एप्लीकेंस में आता है, ठीक है ना। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है भाई, तो ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है कहा कि एजुकेशनल एप्लीकेशन, तो एजुकेशन में ये सब नहीं आता है, न इंटरटेनमेंट एप्लीकेशंस में आता है, न नेटवर्किंग एप्लीकेशंस में आता है, ये जो आता है दोस्तों बिजनेस एप्लीकेशंस में आता है, जो कि ऑप्शन बी में दिया है बिजनेस एप्लीकेशंस, तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है इसका बी सही हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सच का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है बिना किसी थकान या त्रुटि के लगातार काम करना computer की डैश विशेषता को दर्शाता है। यानी कि computer में कोई ना थकान होता है computer को, क्या है भाई, यानी कि computer जो होता है, ठीक है, न इसे यानी कि थकान होता है, क्या, न इसे थकान होता है, न इसमें कोई त्रुटि, यानी कि न कोई इसमें त्रुटि देखने को मिलता है, ठीक है। और इस गुण को क्या कहते हैं भाई, ठीक है, तो ऑप्शन ए में जो कह रहा है यानी कि उद्यमशीलता कह रहा है, बी में कह रहा है कोई आईक्यू नहीं है, सी में कह रहा है बहुविज्ञता कह रहा है, और डी में कह रहा है यानी कि गति के कारण। तो ये जो गुण होता है दोस्तों computer में, ये होता है उद्यमशीलता के कारण। किसके कारण भाई, उद्यमशीलता के कारण होता है, ठीक है ना, उद्यमशीलता के कारण होता है। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है, तो ऑप्शन ए में दिया उद्यमशीलता। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है कि विभिन्न समस्याओं को हल करने का लचीलापन computer की डैश विशेषता को दर्शाता है। क्या कह रहा है, विभिन्न समस्याओं को लचीलापन computer की विशेषता को क्या दर्शाता है भाव, है ना। तो ये जो दर्शाता है दोस्तों क्या दर्शाता है उसके बारे में बताना है। और दोस्तों ये जो दर्शाता है बहुविज्ञता को दर्शाता है। क्या दर्शाता है, बहु, ठीक है, विज्ञाता, ठीक है, बहुविज्ञता को क्या करता है भाई, यानी कि दर्शाता है, बहुविज्ञता को दर्शाता है। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है बहुविज्ञता, ऑप्शन ए में कह रहा है परिशुद्धता, तो परिशुद्धता को तो ये वर्क नहीं है ना, गति का वर्क है, तो गति का जो फैक्ट हम बताए थे आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चार दशमलव पाँच उन दस के पावर नौ गणनाएं प्रति सेकंड होता है, जो वर्तमान में computer का स्पीड मापा गया है, ठीक है ना। उद्यमशीलता, तो उद्यमशीलता का ये गुण नहीं है, ठीक है। तो उद्यमशील ये जो बहुविज्ञता है दोस्तों, बहुविज्ञता के कारण ही लचीलापन computer की विशेषता को दर्शाता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है इसका डी सही हो जाएगा। क्या भाई, डी सही हो जाएगा। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया, त्रुटि मुक्त गणना करने की क्षमता computer के डैश गुण को दर्शाता है, यानी कि उस गुण को क्या कहते हैं भाई, तो देखिए यानी कि बिना त्रुटि के गणना जो करता है computer के इस गुण को, है ना, computer के computer के इस गुण को यानी कि सटीकता कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, computer के इस गुण को सटीकता कहते हैं। ऑप्शन ए में कह यानी कि मापनीयता, तो मापनीयता नहीं कहेंगे। computer का गति जो होता है जो मापा गया चार दशमलव पाँच गुणे दस के पावर नौ गणनाएं, ठीक है, प्रति सेकेंड होता है। जबकि सी में दिया है सटीकता, तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा भाई, सी सही हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया है, बिना किसी थकान या त्रुटि के लगातार काम करना computer की डैश विशेषता को दर्शाता है, यानी कि बिना थके, ठीक है, यानी कि computer में भाई, यानी कि computer का जो गुण है, ठीक है, जो वर्क करता है बिना थके, ठीक है, बिना थके त्रुटि के लगातार काम करना, या बिना त्रुटि, ठीक है, बिना थके या बिना त्रुटि, बिना थके या बिना त्रुटि के लगातार काम करना, इस गुण को क्या कहते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों यानी कि इस गुण को जो कहा जाता है ये उद्यमशीलता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उद्यमशीलता कहते हैं। क्या कहते हैं? उद्यमशीलता कहते हैं। ना त्रुटि है इसमें, ना ये थकता है, तो इस गुण को computer में यानी कि उद्यमशीलता कहा जाता है। तो गति तो कहेंगे नहीं, ऑप्शन पहला गलत हो गया। बी में जो दिया हुआ है उद्यमशीलता दिया है, जो कि करेक्ट आंसर इसका बी सही हो जाएगा। और ये क्वेश्चन दोस्तों UPPCL TG2 में यानी कि 24/1/2019 को, ठीक है, पूछा गया है। तो आप लोग समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है कि एक डैश दिखता है कि वैसे परिचालन विशेषताओं को एक साथ जोड़ा जाता है और computer को साकार करने में योगदान देता है, ठीक है। <coughs> और दोस्तों computer को साकार करने में जो योगदान देता है उसके बारे में बताना है। और computer को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, computer को साकार करने में जो योगदान देता है computer ऑर्गेनाइजेशन देता है। क्या देता है भाई? Computer ऑर्गेनाइजेशन देता है, ऑर्गेनाइजेशन देता है। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है? ऑप्शन ए में जो कह रहा है computer डिजाइन कह रहा है, तो computer डिजाइन नहीं देता है, ना computer architecture देता है, ना computer वर्किंग देता है। ये जो देता है दोस्तों यानी कि computer ऑर्गेनाइजेशन देता है, जो कि ऑप्शन डी में दिया हुआ है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि एक computer सिस्टम की वैचारिक डिजाइन और मौलिक परिचालन संरचना है, यानी कि computer सिस्टम का जो वैचारिक डिजाइन होता है और मौलिक परिच-, मौलिक परिचालन संरचना जो है उसको क्या कहेंगे? तो उसको computer architecture कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Computer architecture कहा जाता है, architecture कहा जाता है, computer architecture कहा जाता है। ऑप्शन किसमें दिया है? ऑप्शन ए में कह रहा है computer ऑर्गेनाइजेशन, जो कि ये गलत दिया है। ना computer डिजाइन होता है, ना computer वर्किंग होता है। ये जो होता है computer ऑर्गेनाइजेशन होता है, जो मौलिक परिचालन और संरचना साथ ही साथ डिजाइन का वैचारिक सिस्टम देता है, ठीक है ना। करेक्ट आंसर इसका डी सही होने वाला है, क्योंकि डी में जो दिया है computer architecture दिया हुआ है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा निम्नलिखित में से कौन सा बी आई ओ एस का सही पूर्ण रूप है? किसका? बी आई ओ एस का, बी आई ओ एस का, ठीक है। तो इसका होता है बेसिक, क्या होता है भाई? बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है, ये ध्यान रखिएगा, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है। ऑप्शन ए में जो दिया है बेसिक इनपुट operating system, तो operating system नहीं होता है। बेसिक इनपुट आउटपुट सॉफ्टवेयर भी नहीं होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है, जो कि ऑप्शन सी में दिया है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। देखिए बार बार बोल रहे हैं कि जितना यानी कि फुल फॉर्म वाला है सबको याद करना है, ठीक है ना, सबको ध्यान में रखना है ताकि इससे क्वेश्चन बनता है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया है, क्वेश्चंस में कह रहा है आपके सिस्टम को बूट करने के बारे में निर्देश इसमें संग्रहित किए जाते हैं, यानी कि सिस्टम को जो बूट करते हैं, ठीक है, तो किसके मदद से भाई बूट करते हैं उसके बारे में बताना है, ठीक है ना।
उसी के बारे में क्या करना है, यानी कि बताना है। तो ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है दोस्तों, ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है रैम दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? रैम दिया है। तो रैम के द्वारा नहीं बूट करते हैं, बायोस के द्वारा, ठीक है ना, बायोस के द्वारा क्या किया जाता है, यानी कि बूट किया जाता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन बी में दिया है बायोस, करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। मैं आशा करता हूँ आप लोग सारा प्रश्न को अच्छा से समझे होंगे। अगर कोई प्रश्न में किसी प्रकार का डाउट रहता है तो प्लीज़ आप लोग उसके लिए कमेंट कीजिएगा, आपको जवाब बहुत जल्द मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। और जाते जाते प्लीज़ आप लोगों से एक निवेदन है कि इतना ज़्यादा आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं तो आप लोगों का भी कुछ फर्ज बनता है, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चा का कमेंट था कि सर computer का क्लास लाइए, computer का क्लास लाइए। तो अब जो है दोस्तों computer का भी क्लास होगा, साथ ही साथ यानी कि थ्योरी का भी क्लास होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।